Hello everyone, this is Harsha, welcome to my channel CryptoHindi. So hi guys, आज video very very special video क्योंकि एक और airdrop हमको कंफर्म हो गया हमारा कम्युनिटी मेंबर्स को। सो, आज की वीडियो में हम बात करेंगे बाइनेंस का टू नया लॉन्च पूल इवेंट्स आ रहा है। वन जो है साइबर कनेक्ट, दूसरा जो है सी नेटवर्क। सो ये दोनों के airdrop आने का चांसेस है। साइबर कनेक्ट का ऑलरेडी airdrop confirm हो गया, उसका रिवॉर्ड के बारे में आज की वीडियो में डिस्कस करेंगे। एंड सी का भी थोड़ा हिंट्स मिल गया है, इसका airdrop अनाउंसमेंट सून आ सकता है। सो, सारे डिटेल्स इस वीडियो में रहेगा, दोनों प्रोजेक्ट के बारे में, इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या हो सकता है, कब क्लेम कर सकते हैं, क्या इसका प्राइस हो सकता है, सारे डिटेल्स इस वीडियो में रहेगा। सो वीडियो जरूर एंड तक देखना। सो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मेरे चैनल को फर्स्ट टाइम आते हो, चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना एंड जो भी डाउट्स क्लैरिफिकेशन है कमेंट सेक्शन में मेंशन करना। सो, इस वीडियो का लाइक टारगेट जो है 500 लाइक, सो अभी कभी वीडियो लाइक बटन के ऊपर क्लिक करना है। So let's begin the video guys. So guys first thing, हमारे चैनल में ऑलरेडी मैंने सी नेटवर्क और साइबर कनेक्ट दोनों एयर ड्रॉप्स कवर किया। दोनों जो था फ्री airdrop अपॉर्चुनिटीज था, हमको इस एयर ड्रॉप में मे बी हंड्रेड या टू हंड्रेड डॉलर्स ईजिली मिल सकता है। सो, इसका साइबर कनेक्ट का बारे में बात करेंगे फर्स्ट। सो, इसका वीडियो जो मैं ऑलमोस्ट फाइव मंथ्स पहले डाला था। सो, अभी हम बात करते हैं साइबर कनेक्ट का airdrop के बारे में in detail. So cyber connect का जो है टोकन जो है कंफर्म हो गया एंड इसका बाइनेंस में लिस्टिंग होगा on fifteen August. Already Binance launch pool में कल से इसका स्टार्टिंग होगा एंड इसका कम्युनिटी रिवॉर्ड सीजन वन जो है ऑफिशियली अनाउंस हुआ है। सो कम्युनिटी रिवॉर्ड्स कैसे डिस्ट्रीब्यूट होगा आपको अभी बता दूंगा। सो कम्युनिटी का टोटल एलोकेशन जो है कम्युनिटी डिस्ट्रीब्यूशन के लिए सीजन वन में 2.4% टोकन एलोकेटेड है एंड बाकी टोकन जो है टोटल 9% एलोकेटेड है। उसमें अदर टू पॉइंट फोर जो है सीजन वन में डिस्ट्रीब्यूट होगा एंड बाकी टोकन जो है नेक्स्ट सीजन टू भी आने वाला है एंड उसके बाद maybe couple of other season भी आ सकते हैं, उसमें भी डिस्ट्रीब्यूट होगा। सो इनिशियल रिवॉर्ड जो है 2.4 मिलियन साइबर टोकन जो है कम्युनिटी को जाएगा in the form of season one rewards. Season one का रिवॉर्ड जो है क्लेम कर सकते हैं आप अगस्त 15 से। एंड इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है अगर आप देखा तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वेरी सिंपल, इसमें सिक्स कैटेगरीज है। ये सिक्स कैटेगरीज में आप जो भी एनएफटी होल्ड कर रहा हो आपको उसके हिसाब से airdrop मिल सकता है। फर्स्ट कैटेगरी जो है मिस्ट्री बॉक्स होल्डर। सो अगर आप मेरे चैनल को फॉलो किया तो मैंने चैनल में ऑलरेडी साइबर कनेक्ट का फैन क्लब इवेंट के बारे में बताया था। उसमें अगर लॉट उसमें मैक्सिमम पॉइंट्स कैसे अर्न कर सकते हैं फैन क्लब पॉइंट्स एंड उसमें लॉटरी में कैसे ज़्यादा पॉइंट्स अर्न कर सकते हैं विद ट्विटर फॉलोइंग, वो सब मैंने बताया था। सो, जो भी आप उसमें फॉलो करके लकीली आपको मिस्ट्री बॉक्स मिला तो आपको इसमें रिवॉर्ड मिल सकता है। एंड मिस्ट्री बॉक्स बहुत ही कम लोग को मिला है एंड हमारा कम्युनिटी में I think three to four members को मिल, मिला, हम मुझे डीएम्स आया था। उसके बाद द शार्ड जो है शार्ड होल्डर्स को भी थोड़ा airdrop मिलेगा and mini shard holders, I think हमारे कम्युनिटी में बहुत सारे यूजर्स को मिनी शार्ड्स मिला by participating in the fan club event. So इस एनएफटी होल्डर्स को भी airdrop मिलेगा and W three S T N F T holders को भी इसमें रिवॉर्ड मिलेगा। सो, अगर आप मेरे चैनल को फॉलो किया तो मैं इसमें देख सकते हैं वीडियो का आ, वीडियो में मैंने क्लियरली दिखाया था how to claim W three S T N F T. So जो भी वीडियो देखा उसमें लिंक थ्री का एक्सप्लोरर W three S T N F T आपने क्लेम किया होगा welcome W three S T so at least one ये आपने क्लेम किया होगा, उस वीडियो में मैंने बताया था वो क्लेम कैसे करना करके। सो, अगर वो क्लेम किया तो आपको भी रिवॉर्ड मिलेगा थोड़ा पोर्शन एयर ड्रॉप। उसके बाद cyber profile early adopter NFT holders को मिलेगा and cyber profile premium holders जो 11 कैरेक्टर से भी कम एनएफटी जो है उस यूजर्स को भी इसमें एयर ड्रॉप मिलेगा। अगर आपको कंफ्यूजन है क्या आपके पास ये एनएफटीज है, कितना एयर ड्रॉप मिल सकता है, तो आपको अगस्त फोर्थ तक वेट करना होगा। अगस्त फोर्थ को आप एक पोर्टल रेडी किया प्रोजेक्ट ने, सो इस पर्टिकुलर पोर्टल में जाके आप कम्युनिटी रिवॉर्ड्स आपका वैलेट कनेक्ट करके चेक कर सकते हैं आपको कितना रिवॉर्ड एलिजिबिलिटी है एंड कब उसको क्लेम कर सकते हैं। सो Fourth August को मैं ट्विटर में पोस्ट करूंगा आपको कैसे लिंक चेक करना करके, सो मेरा ट्विटर में फॉलो करना। उसमें चेक करने के बाद आपको टोकन जो है क्लेम कर सकते हैं ऑन अगस्त 15। सो अगस्त 15 को आपका वैलेट में क्लेम कर सकते हैं टोकन्स एंड उसको सेम डे बाइनेंस में भी लिस्ट होगा, उस टाइम में आप सेल कर सकते हैं। सो फोर्थ को चेक कर सकते हैं कितना टोकन्स मिलेगा एंड फिफ्टीन को आप सेल कर सकते हैं। सो ये हो गया साइबर कनेक्ट का। एंड ये एनएफटी अभी परचेज किया तो कोई भी यूज नहीं है, ऑलरेडी स्नैपशॉट हो गया आज सुबह मॉर्निंग। सो इसको अभी परचेज करने से कोई भी फायदा नहीं होगा, वो भी आपको ध्यान में रखना होगा। देन इसका कलेक्शंस का देखा तो मिस्ट्री बॉक्स का almost thousand eight sixty seven holders है, मिस्ट्री बॉक्स बी एन बी में फोर्टी सिक्स होल्डर्स है एंड शार्ट्स का two thousand almost two thousand three hundred users है एंड लिंक थ्री मिनी शार्ट्स का ऑलमोस्ट सिक्सटी थाउजेंड ओनर्स है। सो टोटल इतना यूजर्स में एंड बाकी अदर थ्री कैटेगरीज में ये टोटल जो है टोकन डिस्ट्रीब्यूट होगा। एंड टोकन का डिटेल्स देखा तो टोटल सप्लाई जो है hundred million cyber tokens and इसका लॉन्च पूल में थ्री मिलियन टोकन्स आ रहा है एंड टोटल इनिशियल सप्लाई जो है eleven percent which is eleven point zero three million token. So इसमें major portion three million from Binance launch pool, उसके बाद एड्रॉप पूल जो है 2.4 मिलियन सर्कुलेशन में आएगा। टोटल 5.4 मिलियन जो है सर्कुलेशन में आएगा through the token launch pool and other event. बाकी टोकन जो है may be early adopter and उसका uh, ये मार्केट मेकिंग का टोकन हो सकता है। सो, बस ये है साइबर कनेक्ट का डिटेल। सो देन अगर इसका प्राइस प्रिडिक्शन देखा तो इसका इनिशियल सर्कुलेटिंग सप्लाई जो है 11 मिलियन के आसपास होगा, साइबर कनेक्ट का 11 मिलियन आसपास। अगर बाइनेंस का प्रीवियस टू प्रोजेक्ट देखा तो मेवरिक प्रोटोकॉल जो है लिस्टिंग के टाइम में almost 100 million dollar market cap के पास था, अभी इसका 73 मिलियन डॉलर मार्केट कैप के पास है। एंड आर्कम का देखा तो ये same almost 92 million dollars market cap के आ, आ, पास लिस्ट हुआ था, अभी 73 मिलियन के पास है। सो, अगर आप एवरेज देखा तो आप साइबर कनेक्ट का मेरे हिसाब से मिनिमम 100 मिलियन का मार्केट कैप हो सकता है। एंड अगर आपका कैलकुलेशन देखा तो अभी हंड्रेड Hundred million divided by eleven देखा तो ऑलमोस्ट ईच टोकन का price nine to ten dollars के बीच में हो सकता है। सो ये एक जस्ट मेरा प्रिडिक्शन है based on the historical data, इसमें कोई भी फाइनेंशियल एडवाइस नहीं है, आप सोच सकते हैं। बट मेरे हिसाब से ईच टोकन होगा लिस्टिंग के टाइम में अराउंड नाइन डॉलर्स के आसपास and fully diluted market cap भी अराउंड 900 मिलियन के आसपास होगा। सो, मेरे हिसाब से डिसेंट प्रोजेक्ट है साइबर कनेक्ट। इसका बहुत सारा लाइक uh, इसका uh, ये जो है इसका ऑलरेडी uh, बहुत सारा बैकिंग है एंड बहुत सारा यूजर्स भी इसमें ऑनबोर्डेड है। सो मे बी डिसेंटली ये hundred dollars hundred million market cap touch हो सकता है। सो, ये हो गया साइबर कनेक्ट के बारे में। अभी हम बात करेंगे सी नेटवर्क के बारे में। सो सी नेटवर्क के बारे में अगर बात किया तो इसका अभी बाइनेंस लॉन्च पूल का इवेंट अनाउंस हुआ है एंड अभी अभी कपल ऑफ आवर्स बैक इसका मेन नेट का डिटेल्स का भी अनाउंस हुआ है सी का ट्विटर के ऊपर। बट अभी तक इसका टोकन एयर ड्रॉप के बारे में कोई भी ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं आया। सो मेरे हिसाब से इसका टोकन का अनाउंसमेंट आ सकता है, क्योंकि इसका टोकनॉमिक्स देखा तो बाइनेंस के लॉन्च पूल के इवेंट के हिसाब से देखा तो टोकन का टोटल सप्लाई था around ten billion C tokens and इसमें थ्री परसेंट जो है बाइनेंस लॉन्च पूल में आ रहा है which is around three hundred million C tokens Binance launch pool से आएगा। एंड इनिशियल सर्कुलेटिंग सप्लाई देखा तो एटीन परसेंट है which is almost one point eight billion tokens, which means eighteen percent initial circulating supply में minus three percent Binance launch pool का रिमूव किया तो अभी fifteen percent tokens which is one point five billion token circulation में कहाँ से आ रहा है कोई भी डिटेल्स अवेलेबल नहीं है। मेरे हिसाब से इसका कोई एयर ड्रॉप आ सकता है, मे बी फाइव परसेंट या टेन परसेंट जो टोकन्स है वो may be community airdrop event के लिए जा सकता है। सो, क्योंकि इतना 15 मिलियन टोकन्स मेरे sorry 15 percent of the circulating supply जो ऐड हो रहा है उसमें मेरे हिसाब से कोई भी मार्केट मेकिंग के लिए इतना अमाउंट नहीं होगा। सो डेफिनेटली कुछ एयर ड्रॉप हो सकता है और may be some private sale का वेस्टिंग हो सकता है, बट डेफिनेटली कुछ एयर ड्रॉप तो आ सकता है। एंड टेलीग्राम में भी प्रोजेक्ट का एडमिन ने कंफर्म किया कि सी का एयर ड्रॉप का अनाउंसमेंट आने वाला है। सो, अभी आ, कोई भी कंफर्मेशन है बट डेफिनेटली टेलीग्राम मॉड्स ने कंफर्म किया है। सो, इसका रिवॉर्ड्स किसको जा सकते हैं, मेरा प्रिडिक्शन ये है कि अगर आपको आइडिया है तो हमारे चैनल में कपल ऑफ टास्क हमने किया, अर्ली टेस्टनेट में भी किया हमने, उसके बाद कपल ऑफ एनएफटी स्पाम किया डॉन एंड डस्क, उसके बाद रिसेंटली संकन ट्रेजर, ये सारा एनएफटी जो भी होल्ड कर रहा है उस यूजर्स को मेरे हिसाब से सी का एयर ड्रॉप जा सकता है। एंड देखते हैं ऑफिशियल अनाउंसमेंट आते ही मैं ट्विटर में पोस्ट करूंगा, अभी तक ट्विटर में फॉलो नहीं करा तो तुरंत ट्विटर में फॉलो करना। सो, बस इतना है गाइस आज का video all about cyber connect and C network. So cyber connect का तो टोकन का आ गया अभी एयर ड्रॉप, सो सी का भी ये देखना होगा, दोनों हमारा फ्री एयर ड्रॉप अपॉर्चुनिटीज था, देखते हैं अभी हमको कितना एयर ड्रॉप का वैल्यू हो सकता है। सो, बस इतना है गाइस आज का वीडियो ऑल अबाउट दिस। ये वीडियो आपको थोड़ा भी हेल्पफुल लगा, अच्छा लगा मेरे चैनल को फर्स्ट हमारे तो चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, जो वीडियो से अगला कमेंट में मेंशन करना। So that's all guys, thanks for watching, जय हिंद।